बाहुबली विधायक Anant Singh का नया पता अब patna का beur jail होगा। बाढ़ कोर्ट ने उन्हें 14 दिन की न्यायिक हिरासत पर भेज दिया है। Anant Singh को अब बाढ़ से patna लाया जा रहा है। बता दें कि आज बाढ़ एएसपी lipi singh के नेतृत्व में Anant Singh को सुबह दिल्ली से patna लाया गया था। इसके बाद कड़ी सुरक्षा के बीच उन्हें बाढ़ ले जाया गया। बाढ़ कोर्ट में bihar police ने Anant Singh को पेश किया, जहां कोर्ट ने उन्हें 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। Anant Singh को पुलिस बाढ़ से patna ला रही है। आज ही उन्हें beur jail में शिफ्ट कर दिया जाएगा। दरअसल Anant Singh को कल ही patna लाए जाने की खबरें आई थीं, लेकिन बाढ़ एएसपी lipi singh के नेतृत्व में आज सुबह Anant Singh को कड़ी सुरक्षा के बीच patna लाया गया। इसके बाद उन्हें सीधे बाढ़ ले जाया गया और बाढ़ कोर्ट में पेश किया। इस दौरान Anant Singh अपने पुराने अंदाज से कहीं अलग दिखे। उनकी आंखों में काला चश्मा नहीं था। Anant Singh ने अपनी ट्रेडमार्क ज्वेलरी भी नहीं पहनी थी। कैमरे में कैद Anant Singh की तस्वीरें वो काफ़ी मायूस दिख रहे थे। आपको बता दें कि Anant Singh ने दिल्ली के साकेत कोर्ट में शुक्रवार को समर्पण किया था। ड्यूटी मजिस्ट्रेट अर्चना बेनीवाल ने Anant Singh को bihar police की ट्रांजिट रिमांड में सौंपते हुए निर्देश दिया था कि उन्हें 26 अगस्त को दिन में दो बजे तक बिहार के किसी अदालत में पेश करना होगा। मामले की सुनवाई के दौरान बिहार सरकार के वकील गोपाल सिंह ने चार दिन की रिमांड मांगी, लेकिन बचाव पक्ष के वकील ज्ञानेंद्र मिश्रा ने इसका विरोध किया। बता दें कि Anant Singh के घर से एक ए के सैंतालीस राइफल और ग्रेनेड बरामद हुआ था। पुलिस ने उनके खिलाफ मामला दर्ज किया था। वो गिरफ्तारी से बचने के लिए करीब एक सप्ताह से फरार चल रहे थे। Anant Singh ने 19 अगस्त को एक वीडियो जारी कर कह दिया था कि वो गिरफ्तारी से नहीं घबराते, दो से तीन दिनों बाद अदालत के समक्ष समर्पण कर देंगे। patna से डेस्क की रिपोर्ट।